कटड़ा जहां हर दिन मा वैश्णो देवी के दर्शनों के लिए हजारों शृधालू आते हैं लेकिन वर्तमान में अधार शिवर कटड़ा का मुख्य बाजार पूरी तरह से दलदल में तबदील हो चुका है जिसके कारण देश बर से आर रहे शृधालों को खरीदारी के लिए इस मुख्य बाजार में भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं दूसरी और लगातार वाहनों की आवाजाही के कारण कीचड़ वगंदा पानी दुकानों के साथ ही रही गरों के उपर गिर रहा है पर इस दलदल को पूरी तना से साफ करने में अभी तक प्रशासन द्वारा कोई पहल नहीं की गई है दरसल जल पूरती विभाग द्वारा बीते कुछ दिनों से इस मुख्य बाजार में पानी की नई पाइपें बिचाने का कारे चल रहा था पर विभाग के करमचारी पाइप बिचाने के बाद पाइप को तो ढख रहे हैं लेकिन जमीन से निकली मिटी आदी को पूरे बाजार में बिखे रहे हैं इसी के कारण पूरा बाजार दलदल वो कीचर से भर गया है और ना चाहते हुए भी नगरवासियों के साथ ही शुरधालों को कीचर और दलदल के बीच से गुज़ना पड़ रहा है हमें में बजार के अंदर बजार की हालत जो है इतनी देरनी हो चुकी है कि यहाँ पर चलना ही मुश्किल हो चुका है अगर जल्द ही इसे दुरुस्त नहीं किया गया तो शर्धालू शायद ही इस बाजार की और रुक करेंगे स्थानी दुकानदारों ने विभाग से अपील की है कि वे जल्द बाजार में फैले कीचर को साफ करें ताकि शर्धालों को आने जाने में कोई परिशानी नहों अदलना है अगर नजरिया तो चलते रहिए बस वक्त के साथ हम दिखाते हैं सबसे पहले बेशक हो छोटी का बरिया बड़ी वक्त इंडिया यही वक्त है